हाय फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना character certificate online apply कैसे कर सकते हैं। character certificate की अभी वेबसाइट नहीं चल रही है तो इसके लिए आपको फ़ोन से ही अप्लाई करना पड़ेगा। यूपी कॉप नाम का एक ऐप है जिसे डाउनलोड कर कर आप character certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। character certificate के अगर डॉक्यूमेंट की बात करें तो यहाँ पर कोई ज़्यादा डॉक्यूमेंट आपको नहीं चाहिए, केवल आपको यहाँ पर अपना एक आधार कार्ड और एक फ़ोटो के साथ आप अपना character certificate अप्लाई कर सकते हैं। character certificate आप दिन में ट्राई करेंगे तो हो सकता है आपका अप्लाई ना हो पाए, तो character certificate आपको रात में ही अप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर दिन में ऐप पर काफ़ी लोड रहता है, तो इस चक्कर में आपका character certificate अप्लाई नहीं हो पाएगा। तो चलिए अब अपने character certificate अप्लाई करने की पूरी प्रोसेस को सीखते हैं।
तो सबसे पहले आपको एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। इसके लिए आप प्ले स्टोर को ओपन करेंगे और यहाँ पर आपको सर्च करना है यूपी कॉप। पहले नंबर पर यहाँ पर ये ऐप देखने के लिए मिल जाएगा। इस तरीके का लोगो होगा, आपको देख लेना है और इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। मेरे में ये ऐप ऑलरेडी इंस्टॉल है तो मैं यहाँ पर इसे ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके का इस ऐप का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। इसमें नीचे देखेंगे आप एक सर्विस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने के मिलेगा character certificate paid service पचास रुपये। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको लॉगिन करने के लिए बोला जाएगा, लेकिन अगर आप इसे फर्स्ट टाइम यूज कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको साइन अप पर क्लिक करना है। साइन अप पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो भी एप्लीकेंट है उनका नाम दर्ज करना है। नाम दर्ज करने के बाद यहाँ पर आपको ईमेल आईडी दर्ज कर देनी है। उसके नीचे यहाँ पर आपको एप्लीकेंट का मोबाइल नंबर दर्ज करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक अल्फा न्यूमेरिक पासवर्ड बना लेना है। पासवर्ड बनाने के बाद नीचे आपको सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद जो भी अभी आपने मोबाइल नंबर दर्ज किया उस पर एक चार नंबर की ओटीपी भेजी जाएगी। उस ओटीपी को यहाँ पर दर्ज करेंगे और वेरीफाई पर क्लिक कर देंगे। वेरीफाई पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे यहाँ पर सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो जाएंगे। रजिस्टर्ड होने के बाद अब यहाँ पर आपको लॉगिन करना है। तो लॉगिन यहाँ पर आपने जो मोबाइल नंबर अभी दर्ज किया सेम मोबाइल नंबर को यहाँ पर दर्ज करेंगे। दर्ज करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, गेट ओटीपी और यहाँ पर लॉगिन वाया पासवर्ड। तो अभी आपने जो पासवर्ड क्रिएट किया है आप मोबाइल नंबर और उस पासवर्ड से भी लॉगिन कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर आप ओटीपी से भी लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पर नंबर दर्ज करेंगे और गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगी। उस ओटीपी को यहाँ पर आपको दर्ज कर देना है और नीचे वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। वेरीफाई पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस आ जाएंगे, इसे आपको ऊपर से बंद कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपकी कुछ बेसिक डिटेल्स आ जाएगी जो कि आपने रजिस्ट्रेशन के समय फिल की थी। तो यहाँ पर अगर आपकी सभी डिटेल्स ठीक होती है तो इसी में आप अपने फॉर्म को भरना स्टार्ट कर देंगे, फादर नेम, एज वगैरह। अदरवाइज यहाँ पर आपको नाम या फिर ईमेल आईडी में कुछ चेंजेस करने हैं तो यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिल जाएगा ऑन समवन बिहाफ, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आप एक नया फ्रेश फॉर्म भर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको एप्लीकेंट का नाम दर्ज करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर दर्ज करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको ईमेल आईडी दर्ज करनी है। ईमेल आईडी दर्ज करने के बाद नीचे फादर नेम दर्ज करेंगे, उसके बाद नीचे एज फिल करेंगे, जेंडर को सिलेक्ट करेंगे और नीचे एड्रेस भर देना है। एड्रेस कुछ इस तरीके से आपको भरना है, इसमें आपको कोई भी डॉट या फिर कॉमा वगैरह नहीं लगाना, वो आपका एड्रेस में नहीं चलेगा। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको टोटली डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। तो जैसे ही आप अपने डिस्ट्रिक्ट के कुछ लेटर टाइप करेंगे तो आपके डिस्ट्रिक्ट का नाम आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपके डिस्ट्रिक्ट में जितने भी पुलिस स्टेशन है वो यहाँ पर आ जाएंगे। आपका जो भी थाना लगता है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ड्यूरेशन ऑफ स्टे, तो आपने जो अभी एड्रेस फिल किया है ऊपर, उस एड्रेस पर आप कितने समय से रह रहे हैं तो वो यहाँ पर आपको दर्ज कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे परमानेंट एड्रेस पूछा जाएगा। तो अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो इसे टिक रहने देंगे, अदरवाइज इसे अनटिक करके अपना दूसरा एड्रेस यहाँ पर फिल करेंगे। हमारा सेम है तो इसे टिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा क्या आपका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड है, होता है तो यहाँ पर यस करके उसकी डिटेल्स देंगे, अदरवाइज यहाँ पर नो रहने देंगे। उसके बाद अब यहाँ पर फ़ोटो अपलोड करना है तो अपलोड फ़ोटो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपकी गैलरी ओपन होकर आ जाएगी, इसमें से आप अपने फ़ोटो को सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको डन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखेंगे हमारा फ़ोटो भी सिलेक्ट हो चुका है। सिलेक्ट होने के बाद हमें नीचे यहाँ पर हेयर बाय डिक्लेयर दिया गया है, इसे टिक कर लेना और सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट करने के बाद यहाँ पर कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगी। यहाँ पर हो सकता है कई बार आपका एरर आ जाए तो आपको यहाँ पर रात में ट्राई करना है। दिन में ये कई बार काम नहीं हो पाता है, आप सबमिट करेंगे बार बार लेकिन सबमिट नहीं हो पाएगा, तो आपको रात में ही ट्राई करना पड़ेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं भी यहाँ पर रात के लगभग साढ़े दस बजे इसे ट्राई कर रहा हूँ और video भी मैं रात में ही शूट कर रहा हूँ ताकि video भी अच्छी से शूट हो पाए और यहाँ पर ये हमारा character certificate भी अप्लाई हो जाए। तो अगर आप खुद का करते हैं तो यहाँ पर आप रात में ट्राई कर सकते हैं। अगर कस्टमर का भी करते हैं तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करके पासवर्ड को जनरेट कर लेना है। उसके बाद उनका आधार और फोटो लेकर रख लेंगे और इस तरीके से आप रात में अप्लाई कर सकते हैं। लॉगिन के लिए आप मोबाइल नंबर और पासवर्ड का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप एक से दो बार ट्राई करेंगे तो यहाँ पर सक्सेसफुली आपका सबमिट हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमें एक रेफरेंस नंबर मिल गया है, इसका हमें एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। उसके बाद यहाँ पर प्रोसीड फॉर पेमेंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर भी आपको एक से दो बार कुछ इस तरीके का एरर देखने के लिए मिल सकता है, तो अगेन से आपको प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करना होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं हम पेमेंट के लिए प्रोसीड कर गए हैं। यहाँ पर एक चालान नंबर आ जाएगा, इसे आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस आ जाएंगे, इसे आपको क्लोज करना है और हमारे यहाँ पर पेमेंट डिटेल आ जाएगी। नीचे आपको प्रोसीड विद नेट पेमेंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखेंगे हमें पेमेंट के कई ऑप्शन मिल जाएंगे। तो मैं यहाँ पर आपको रिकमेंड करूँगा आप तो डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड का ही इस्तेमाल कीजिए। अगर सेम मोबाइल में ही आप यूपीआई का यूज करेंगे तो यहाँ पर आपकी ये वाली विंडो क्लोज हो सकती है, तो इससे यहाँ पर आपकी प्रोसेस बीच में ही अटक जाएगी। हाँ, अगर आप दूसरे मोबाइल नंबर से फ़ोनपे वगैरह इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पर आप यूपीआई का ऑप्शन यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर डेबिट कार्ड को यूज करूँगा। तो डेबिट कार्ड को मैंने यहाँ पर सिलेक्ट किया, अदर बैंक डेबिट कार्ड को। नीचे कंफर्म पर करेंगे क्लिक।
अगेन से कंफर्म करेंगे। अब हमें यहाँ पर अपनी डेबिट कार्ड की डिटेल्स को दे देना है। डिटेल्स को फिल करने के बाद नीचे पे पर क्लिक कर देंगे। हमारे लिंक नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ दर्ज करेंगे और मेक पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। देख सकते हैं हमारा जो पेमेंट है सफलतापूर्वक हो चुका है। यहाँ पर कुछ देर वेट करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपकी जो रिसिप्ट है वो ओपन होकर आ जाएगी। देख सकते हैं कुछ इस तरीके की रसीद आएगी। नीचे यहाँ पर आपको डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट पर क्लिक करना है, हमारी पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी। इसे आप किसी भी पीडीएफ रीडर सॉफ्टवेयर में ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद चाहें तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। सॉरी, यहाँ पर आपको थ्री डॉट के बराबर में एक शेयर का ऑप्शन मिलेगा, इसे शेयर करना है। उसके बाद सेंड ए कॉपी पर क्लिक करना है और व्हाट्सअप पर जाकर आपको किसी को भी शेयर कर देना है इसको। तो हमारी जो पीडीएफ है सफलतापूर्वक देख सकते हैं कुछ इस तरीके की आ जाएगी। अब किसी कस्टमर का होता है तो आप उसे ये वाली पीडीएफ को प्रिंट करके दे सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमें ये character certificate अप्लाई करने में लगभग पंद्रह से बीस मिनट लग गए हैं और अभी जो टाइम है दस बज के पैंतालीस मिनट हो चुके हैं रात के।
तो फ्रेंड्स, ये थी पूरी प्रोसेस। आप इस तरीके से अपने character certificate के लिए अप्लाई कर सकते हैं। character certificate आपको रात में ही अप्लाई करना पड़ेगा, दिन में मोस्टली टाइम आपका character certificate अप्लाई नहीं हो पाएगा। जब आप character certificate के लिए अप्लाई कर देते हैं उसके बाद यहाँ पर आपके पास सेम डे या फिर अगले दिन या फिर उसके अगले दिन with in three working days में आपके पास थाने से कॉल आएगा। कॉल आने के बाद वो वहाँ पर आपको बुलाएंगे। तो यहाँ पर आपको अपना जो अगर शहरी क्षेत्र में रहते हैं तो मेंबर से साइन कराकर एक character certificate ले जाना होगा, या फिर अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं तो आपको ग्रामीण क्षेत्र में प्रधान से एक character certificate पर साइन करवा कर ले जाना होगा। ऑफलाइन character certificate का फॉर्मेट कुछ इस तरीके का रहता है। इसका लिंक मैं आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में ही दे दूंगा, वहां से जाकर आप इसे डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करके आप इसे पेन से फिल करके मेंबर या फिर अपने प्रधान जो भी लगते हैं उनसे साइन कराकर आपको थाने चला जाना है। साथ ही यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड और जो हमने ऑनलाइन किया character certificate उसकी रसीद ले जाना है। उसके बाद थाने से आपका जो character certificate है अप्रूवल कर दिया जाएगा और आगे के लिए फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। आगे की जो भी कार्रवाई होती है वो आपके character certificate पर की जाएगी। देन उसके बाद आठ से पंद्रह दिन के अंदर आपका character certificate बन जाएगा। character certificate बनने के बाद उसे डाउनलोड कैसे करते हैं वो मैंने इस वीडियो में बताया, तो इस वीडियो को चेकआउट करना ना भूलें।